दोस्तों, क्या आप भी स्टॉक मार्केट में इन्वेस्ट करते हैं या फिर ट्रेडिंग करते हैं तो आपको डेली अपडेट होना काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं स्टॉक्स Education. यहाँ पे हम आपको डेली बेसिस पे अपडेट करते हैं कि स्टॉक मार्केट में क्या चल रहा है, कैसे एनालाइज करें, क्या क्या कैंडलस्टिक चार्ट होते हैं, सब कुछ डिटेल में एनालाइज करके हम आपको इस वीडियो में डेली अपडेट्स देते रहते हैं। तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके साथ में बेल आइकन को प्रेस कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को और देखते हैं कंपनी के डिटेल को।
दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम एनालाइज करेंगे infibeam Avenues लिमिटेड। अगर इस कंपनी के डिटेल की बात करें तो काफ़ी स्ट्रॉन्ग डिटेल यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा इस कंपनी के चार्ट पे। यानी अगर इस कंपनी के चार्ट को थोड़ा सा एनालाइज करेंगे तो आप देखेंगे लास्ट टाइम इस कंपनी ने सपोर्ट लिया था इस लेवल पे और सेम आपको अगेन सपोर्ट लेता हुआ यह कंपनी नजर आया है। और यहाँ से अगर कंपनी थोड़ा सा मूव करता है तो एक बड़ा ब्रेकआउट आपको देखने को मिलेगा। ये लेवल ब्रेक होगा, ये लेवल ब्रेक होगा और जैसे ये दोनों लेवल ब्रेक करके कंपनी उसके ऊपर निकलता है तो फिर इस कंपनी में एक बड़ी मूवमेंट आपको देखने को मिल जाएगा। कंपनी को क्या लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड कर रहे हैं या फिर शॉर्ट टर्म के लिए? दोस्तों, अगर आपने शॉर्ट टर्म के लिए बाई कर रखा है तो अपना स्टॉप लॉस लगाकर कंपनी को कंटिन्यू कर सकते हैं। स्टॉप लॉस किस प्राइस पे लगाए हैं? दोस्तों, अगर बहुत बड़ा रिस्क आप नहीं लेना चाहते तो इस ब्लू लाइन यानी कि इस कंपनी का जो 21 दिनों का एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज है बीस रुपये के आसपास, वहाँ पे अपना स्टॉप लॉस लगाकर कंपनी को कंटिन्यू कर सकते हैं। कंपनी जैसे ब्रेक करता है उसके ऊपर निकलता है तो कंपनी में अच्छी खासी ग्रोथ आपको देखने को मिलेगा। ये रेंज जो इस कंपनी के लिए रेजिस्टेंस लेवल अभी भी बना हुआ है। अगर जो लोग थोड़ा सा और पेशेंस रखकर कंपनी को कंटिन्यू करना चाहते हैं वो अपना स्टॉप लॉस लगा सकते हैं इस कंपनी में पचपन दिनों के एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज के पास में। यानी कि ये ब्राउन लाइन आपको जो देखने को मिल रहा है ये इस कंपनी के लिए स्ट्रॉन्ग सपोर्ट जोन है। इससे पहले भी इस कंपनी ने इस लेवल पे कई बार सपोर्ट लेने की कोशिश किया था। तो अगर थोड़ा सा रिस्क लेना चाहते हैं तो उन्नीस रुपये पचास पैसे के आसपास अपना स्टॉप लॉस लगाकर कंपनी को कंटिन्यू कर सकते हैं। एक बार यह कंपनी अगर इस रेंज को ब्रेक कर देता है तो उसके बाद इस कंपनी में एक बड़ी ग्रोथ आपको देखने को मिल जाएगा। तो बिल्कुल कंपनी को होल्ड करके स्टॉप लॉस लगाकर कंटिन्यू किया जा सकता है। तो चलिए दोस्तों, आज के लिए इतना ही। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। Thank you for watching this video.